आपका हमारे चैनल शीमद होम रेमेडी स्पेस स्वागत है सब्सक्राइब करने के बाद आप ये बेल आइकन दबाएंगे तो हमारे जितने भी अपलोड्स हैं जितने भी पॉपलोड्स हैं वो आपके पास आउटोमेटिक मिलते चले जाएंगे और साथ में आपको मिलेंगे हमारे सारे पॉपलर चैनल जिसे देखकर आप इंटर्टेन होंगे आपका हमारे चैनल पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि विश्यव रासी को ये जो गनेश यतूरती आ रहा है 13 सप्पेंबर को उन्हें गनेश जी का पूजन कैसे करना चीए उन्हें क्या भूग लगाने चीए और किस रंग की गनपती की स्थापना करनी चीए या किस रंग की गनबती की पूजा करनी चीए दिखें भगवान स्री गनेश को पर्थम में पुझ मंगल मुर्ती, दुख हरता, मंगल करता, गननायक और ना जाने कितने नामों से पुकारा जाता है और गनेश ये अपने भक्तों भी हर मनकामना पूदी करता है तंत्र सास्तर में भगवान सी गनेश की पूजा करने का उलेक मिलता है तंत्र सास्तर के अनुसार यदि कोई वैक्ती आपने नाम के अनुसार भगवान सी गनेश की पूजा करें तो उसके सभी दुख दूर हो जाते हैं और हर मनकामना पूरी होती है भगवान गनेश का पूजन और आराधना करने से सभी परकार की समस्या दूर होती है गनपती शुब संकल्प पूर्ती के आदि देव माने गए हैं तो राशी रुसार कैसे भगवान की आराधना करें हो हम आपको बताने चाहरे हैं तो बृषब राशी के बारें बताएंगे में इस राशी का हम पहले वीडियो बता चुके हैं बृषब राशी का बता रहे हैं बृषब राशी वालों को गनेश के शक्ती विनायक रूप की आराधना करना चीए उन्हें आप गन या फिर ओम मंत्र की माला प्रते दिन चपकर घी में मिश्री लगा कर भूग लगई निश्यत उन्हें सभी तरह के समस्याओं का समाधान मिलेगा उनके जो विशेश भूग है विनाय गनेश का वो है मिश्री, शक्कर और नारियल से बने नड़ू यह विशेश भूग है मंत्र है आपका ओम घृम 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 और डिटेल में हम आपको बता देते हैं बिश्रबरासी वाले जात्कों के लिए दुधिया रंके स्वी गनेश जी के अराधना करना सबसे उत्तम होता है यह जो दस दिन का जो टाइम है जो 13 सप्टम्बर से शुरू होता है और 13 सप्टम्बर तक है प्रते दिन गनेश जी को सफेद फूल पर इत्र लगा कर नौ दुरवा के साथ सफेद लड़ू का भूग लगाई है और अति उत्तम हो जाएगा एक और मंत्र है जो आप कुजा करते हैं इसमें बिश्व रासी बोल सकते हैं जो मैंने बताया उसके लावा ओम गन ओम गन ओम गन ओम गन इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं तो इस प्रकार्श जो मैंने आपको बताया मंतर भी मैंने आपको तीन बता दिये हैं तो इस प्रकार स्री गरेशी का कूजन करने पर भिश्वरासी वाले जात्त को सभी कारे में सफलता भी प्राप्त होगी और सिद्धी भी प्राप्त होगी तो धन्यवाद आपका हमारे चैनल पर स्वागत है आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीशिए धन्यवाद